आज के वीडियो में सभी दीदी भैया को नमस्ते। आज हम अपने संकुल स्तरीय संघ में आए हुए हैं और हमारे संकुल स्तरीय संघ में बड़ौदा RSETI के माध्यम से स्वयं सहायता समूह की दीदियों को और उनकी बेटियों को, बहुओं को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। आप सब देख सकते हैं। और यहाँ पे प्रशिक्षण जो दिया जा रहा है, बैग बनाने का काम हमारी दीदियाँ कर रही हैं। अभी हम ट्रेनर से भी बात करवाएंगे और जो कुसुम मैम है बड़ौदा स्वरोजगार के अंतर्गत कार्य करती हैं, उनसे भी जानकारी लेंगे कैसे आप लोग प्रशिक्षण ले सकते हैं, आवेदन कैसे करना होगा और बड़ौदा RSETI के माध्यम से जब आपको प्रशिक्षण मिलेगा तो उससे आपको लाभ क्या मिलेगा, पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए हम मैम से बात करते हैं। दीदी आप बताइए, ये जो प्रशिक्षण आप करवाती हैं सभी ग्राम पंचायत में करवाती हैं ना?
हाँ, हम सभी ग्राम पंचायत में करवाते हैं और वो भी समूह की महिलाओं को करवाते हैं।
हाँ, तो इसमें समूह की महिलाएं आवेदन कैसे करेंगी, आवेदन करने के लिए आवश्यक दस्तावेज क्या क्या लगेगा, प्लीज बताइए, ताकि अपने इस चैनल के माध्यम से महिलाएं जागरूक हों और अपने यहाँ भी प्रशिक्षण ले करके स्वरोजगार से जुड़ सके। पूरी प्रक्रिया बताइए, आवेदन कैसे करना होगा, कहाँ पे इनको संपर्क करना होगा।
सबसे पहले हम गांव में जाते हैं, गांव में जाकर के महिलाओं को जागरूक करते हैं कि वे बड़ौदा RSETI से जुड़ें, बड़ौदा RSETI से जुड़ करके वो अपने व्यवसाय को चुने, क्या हमको सीखना है। हम लोग जा करके वहाँ पर उद्यमिता जागरूकता कार्यक्रम करते हैं। उद्यमिता जागरूकता कार्यक्रम के तहत उनको हम बताते हैं कि आपको क्या चीज़ सीखना है। जैसे हमारे यहाँ बैग बनाने का काम होता है और आर्टिफिशियल ज्वेलरी होती है, मशरूम की खेती होती है, अचार पापड़ मसाला पाउडर निर्माण होता है, अगरबत्ती बनाना होता है, मोमबत्ती बनाना होता है और तमाम तरह की जो है ट्रेड हमारे यहाँ है कि जो सिखाया जाता है महिलाओं को। जो 10 दिन की ट्रेनिंग होती है उनके यहाँ गांव में ही आकर के हम लोग उनको सिखाते हैं। गांव में आकर के सिखाएंगे तो फिर वो क्या होता है कि कहीं बाहर जाने के लिए उनको परेशानी नहीं होती है। तो कुछ महिलाएं सोचती हैं कि हम वहाँ अकबरपुर तक या संस्था तक नहीं जा पाएंगे, तो हम लोग उनको बताते हैं कि आपको अपने ही ग्राम पंचायत में सीखना होगा और जहाँ पर इनका ग्राम पंचायत भवन बना होता है उसी ग्राम पंचायत भवन पर हम सिखाते हैं। तो इनका जो है सारा जो ट्रेनिंग होता है निःशुल्क होता है। 10 दिन का ट्रेनिंग होगा, वो सारा ट्रेनिंग निःशुल्क होगा। इनका ड्रेस, कॉपी, कलम, सारे मटेरियल हम ला करके इनको सिखाते हैं।
इनको पैसा नहीं देना पड़ता है।
नहीं, इनको कोई पैसा नहीं देना होता, सारी ट्रेनिंग निःशुल्क होती है। केवल इनको 10 से 5 बजे तक ट्रेनिंग देना होता, रहना पड़ता है। इनके आवश्यक दस्तावेज क्या क्या है इनको भी बता देते हैं हम साथ साथ में कि जैसे इनका एक आधार कार्ड की फोटोकॉपी, राशन कार्ड की फोटोकॉपी, बैंक पासबुक हो, 3-3 फोटो हो, शैक्षिक प्रमाण पत्र यानी जो पढ़ी लिखी महिलाएं हैं उनका एक प्रमाण पत्र हो कि हाँ कितने क्लास तक ये पढ़ी हुई हैं। इतने सारे दस्तावेज इनको जमा करना होता है। उसके बाद इनके गाँव में आकर के ट्रेनिंग दे दी जाती है। इसके साथ साथ जो हमारा 30 दिन का प्रोग्राम है वो ऑफिस पर सिखाया जाता है। अकबरपुर में बड़ौदा स्वरोजगार विकास संस्थान एक ऑफिस हमारी है, वहाँ पर इनको सिखाया जाता है। जैसे ब्यूटी पार्लर और सिलाई का होता है, तो ब्यूटी पार्लर सिलाई 30 दिन की ट्रेनिंग होती है, वहाँ पर आकर के सीखे। सीखने के बाद उनको सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। सर्टिफिकेट लेकर के कहीं भी अपना वो बिजनेस करें। इसके साथ लड़के को भी ट्रेनिंग दी जाती है। जो लड़के होते हैं पढ़ लिख करके बेरोजगार हैं, इधर उधर जाते हैं घूमने कमाने के लिए, तो वहाँ ना जा करके बाहर हमारी RSETI जो है इनको जैसे CCTV camera लगाने का प्रोग्राम सिखाता है, मोबाइल बनाने का काम सिखाता है, AC, fridge, cooler, पंखा बनाने के लिए भी लड़कों को सिखाया जाता है। तो लड़के वहाँ पर 30 दिन की ट्रेनिंग लें, सीख करके अपना बिजनेस करें। और हम ये कोशिश करते हैं कि सीखें और अपना बिजनेस स्वयं स्थापित करें, किसी के यहाँ नौकरी करने न जाएं, अपना खुद का बिजनेस शुरू करें।
तो ये सब बैग दीदियाँ बनाई हैं?
हाँ, सभी दीदियाँ ये बनाई हुई हैं, हाथों से अपने जो है मशीन से, हाथ से अपना समय दे रही हैं और सुबह 10 बजे आ जाती हैं, 10 से 5 अपना समय यहाँ पर दे रही हैं।
नमस्कार, मेरा नाम कंचन तिवारी है, मैं बाराबंकी से हूँ। हम इस समय जो RSETI के तहत महिलाओं को जर्नल EDP में बैग मेकिंग का जो प्रोग्राम कराना है वही सिखा रहे हैं। ये सीखने के बाद महिलाएं अपना स्वरोजगार कर सकती हैं और इससे अपनी आर्थिक स्थिति सुधार सकती हैं। इसी प्रकार के हम कई प्रकार के ट्रेड सिखाते हैं, जैसे सॉफ्टवेयर हो गया, बैग मेकिंग हो गया, कॉस्ट्यूम ज्वेलरी बनाना हो गया, सिलाई का हो गया। ये सब महिलाएं सीख के और घर से अपना व्यवसाय शुरू कर सकती हैं। ये उनके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। RSETI में जा कर के मैम से संपर्क करके अपना रजिस्ट्रेशन करवाएं और अपना प्रोग्राम सीखकर अपनी आर्थिक स्थिति सुधारें। धन्यवाद।
दीदी आप लोग सीख ली हैं, सब अच्छे से आ गया है, बैग बनाना आ गया है? आप दीदी बताइए।
मैम को मेरा नमस्ते, सभी दीदी को मेरा नमस्ते। मेरा नाम प्रतिमा है, मैं काली जी के स्वयं सहायता समूह की सचिव हूँ। कल्याणी प्रेरणा महिला ग्राम संगठन की कोषाध्यक्ष हूँ। मैं रामपुर सकरवारी की रहने वाली हूँ। यहाँ जो 5 दिन का प्रशिक्षण हम लोग प्रशिक्षण लेने आए हैं, काफी दीदियाँ हैं यहाँ पर। लगभग कई मॉडल का बैग बनाना सिखा दी है मैम। लगभग 10 प्रकार का बैग बनाए हैं और सभी दीदी लगभग सीख चुकी हैं। हम लोग सीख कर अपना खुद का बिजनेस करना चाहते हैं।
ये मैम को मेरा नमस्ते, यहाँ पर उपस्थित सभी दीदी को नमस्ते। और मेरा नाम शशिकला है, मैं ग्राम सभा टंगी से हूँ और मेरे समूह का नाम लक्ष्मीबाई महिला स्वयं सहायता समूह है। ग्राम संगठन का नाम है रानी प्रेरणा महिला ग्राम संगठन, मैं उसकी अध्यक्ष हूँ। संकल्प प्रेरणा संकुल संघ की मैं सचिव हूँ। आज 4-5 दिन से जो है हमारे यहाँ संकुल संघ में जो है प्रशिक्षण चलाया जा रहा है RSETI से। उसमें जो है ट्रेनर हैं कंचन मैम और जो है वहाँ की RSETI की मैम है कुसुम मैम। और यहाँ हमारे जो CLF में यहाँ पे 27-28 लड़कियाँ सीख रही हैं, कुछ महिलाएं भी सीख रही हैं, 35 लोग सीख रहे हैं सब मिल करके। और इसमें यह है कि मतलब 18 से लेकर 40 साल तक महिलाएं इसमें प्रशिक्षण ले सकती हैं। सबसे अच्छा काम ये है कि 40 साल के बाद भी हम लोगों को प्रशिक्षण मिल रहा है। ये सबसे खुशी की बात है कि जब हम लोग घर में थे तो घर में इसके बाद जो समूह स्वयं सहायता समूह नहीं चला था, इसके पहले बड़ी समस्या होती थी, हम लोग बाहर नहीं निकल पाते। और आज ऐसा एक मौका आया है कि 40-45 साल की महिलाएं आकर के प्रशिक्षण ले रही हैं ये समूह के जरिए, RSETI के जरिए। और बहुत खुशी की बात है, यहाँ पर जो भी महिलाएं और लड़कियां जो सीख रही हैं, प्रशिक्षण लेकर के अपना खुद रोजगार करना चाह रही हैं, और वो भी जो प्रशिक्षण मिल रहा है एकदम निःशुल्क मिल रहा है, एक रुपये भी इसमें नहीं लग रहा है। अच्छी बात है, निःशुल्क प्रशिक्षण लेकर के खुद अपना सामान लेकर के, जो बैग यहाँ मार्केट में 250-300 का मिलता है, उसमें हम कम रेट में बनाकर अच्छे रेट में उसको बेच सकते हैं। ये हमारा बहुत अच्छा रोजगार है, इससे हम घर बैठकर अपना रोजगार बढ़ा सकते हैं अगर उस पर फोकस करेंगे तब। और नहीं सीख करके हमारी दीदी अपने घर बैठ जाएंगी तो अलग की बात है। सीखने का मतलब हम प्रशिक्षण लिए हैं, उस पर फोकस करें, उसको शुरुआत करें, कुछ लोगों को बताएं कि जिससे हम और हमारे परिवार के लोग आगे बढ़ सकें। हमारा हम लोग का यही मकसद है, सोच हमारी यही है। अपने CLF के प्रतिनिधि में सचिव हैं हम यहाँ के, और उसके बाद अपने CLF में प्रशिक्षण दिलवाना चाह रहे हैं कुछ महिलाओं को कि यहाँ साबुन का प्रशिक्षण दिलवाएं और साबुन का प्रशिक्षण दिलवा करके खुद अपने CLF को आगे बढ़ाएंगे, उसमें अपना रोजगार करके लगेगा तो हम अपने CLF से इनकम लगा करके अपना रोजगार बढ़ा करके कुछ महिलाओं को रोजगार देना चाहेंगे यहीं पे। सभी को धन्यवाद।
तो यहाँ पे एक दीदी हैं जो गीत गाना चाहती हैं RSETI के माध्यम से, RSETI का गीत है।
मेरा नाम किस्मता देवी है, शीतला जीविका स्वयं सहायता समूह की सचिव हूँ, कल्याणी प्रेरणा महिला ग्राम संगठन की सदस्य हूँ, संकल्प संकुल संघ की सदस्य हूँ। और यहाँ पर मैं 5 दिन का प्रशिक्षण बैग का ली हूँ और इसी के माध्यम से एक गीत गाना चाहती हूँ, जो गलती होगी उसे क्षमा करिएगा। तू चला हम चली सबका समझाई लिहल जाए, बड़ौदा यार सिटिक लभवा उठाए लिया जाए। आवा है दीदी आवा है बहिनी, आवा है दीदी आवा है बहिनी, टूर जाए वाला बैगवा बनाए लिहल जाए, बड़ौदा यार सिटिक लभवा उठाए लिया जाए। बड़ौदा यार सिटिक लभवा उठाए लिया जाए। आवा है चाची आवा है भाभी, आवा है चाची आवा है भाभी, हैंड पर्स वाली बैगवा बनाए लियल जाए, RCT के लभवा उठाए लिया।
जाए, RCT के लभवा उठाए लिहा जाए। तुहू चला हमहू चली सबका समझाए दिहल जाए, RCT के लभवा उठाए लिहल जाए। आवा है ननदी आवा है बेटी, टी आवा है ननदी आवा है बेटी। स्कूल जाए वाला बैगवा बनाए लिहल जाए, RCT के लभवा उठाए लिहल जाए। RCT के लभवा उठाए लिहल जाए।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा।
देखिए, जो दीदी ने RCT के लिए गीत गाया है ये बहुत ही सुंदर है और इससे सभी महिलाओं को बहुत सारी जागरूकता मिलेगी कि वो भी आके और इस कार्यक्रम के माध्यम से अपना स्वरोजगार करें। बहुत बहुत धन्यवाद दीदी को।